राजनीति के चाणक्य कहे जाने वाले अमित शाह मध्य प्रदेश के दौरे पर हैं। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की सोच को मूर्त रूप देने वाली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय मंत्री अमित शाह की जोड़ी है।
विश्व की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी बीजेपी है। अब 2023 के चुनाव के मद्देनजर अमित शाह की भूमिका अहम मानी जा रही है। संगठन के कार्यक्रमों में होने वाली औपचारिकताओं से इतर अमित शाह सादगीपूर्ण तरीके और कम खर्च में कार्यक्रमों के पक्ष में है। यही उनकी राजनीतिक दूरदर्शिता को दिखाता है।
संगठनात्मक कार्यक्रम हो, मेरा दृढ़ मान दृढ़ रूप से मानना है कि सीधे साधे होने चाहिए, सादगीपूर्ण होने चाहिए, भोजन भी सादगीपूर्ण होने चाहिए, स्थान भी सादगीपूर्ण होना चाहिए और कम से कम खर्च में कार्यक्रम हो।
तनाव मुक्त और अनुशासित कार्यकर्ता पार्टी के लिए बेहद अहम होते हैं। केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने कहा कि हमारी पार्टी का कार्यकर्ता शपथ ग्रहण के दूसरे दिन से ही अगले चुनाव की तैयारियों में जुट जाता है।
भारतीय जनता पार्टी के कमोबेश सभी कार्यकर्ता जिस दिन हमारी सरकार की शपथ होती है उसे दूसरे क्षण अगले चुनाव की तैयारी में लगते हैं। तो तनाव हम पर ज्यादा नहीं होता है। जो मौसमी राजनीतिक दल होते हैं जिनके लिए चुनाव ही चुनाव के समय ही जनता याद आती है, उनके लिए ये होते हैं। भारतीय जनता पार्टी का कार्यक्रम लगातार राज्य सरकार हो या केंद्र सरकार पांच साल तक जनता के बीच में रहता है।
अमित शाह, जिनकी सत्ता, संगठन की समझ और दूरदर्शिता उन्हें राजनीति का चाणक्य बनाती है, उनकी सादगी कार्यकर्ताओं को उनसे जोड़ती है और यही कारण है कि बीजेपी में एक एक कार्यकर्ता मिलकर पार्टी के लिए काम करता है। और अब 2023 के विधानसभा चुनाव के मद्देनजर उनका मध्य प्रदेश दौरा काफी अहम है। Bureau report, Bansal news.
बता दें आपको, थोड़ी देर में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह भोपाल पहुंचेंगे। रात 11 बजे भोपाल पहुंचेंगे अमित शाह और भोपाल पहुंचते ही एयरपोर्ट से सीधा होटल ताज लेकफ्रंट पहुंचेंगे अमित शाह। रात को ताज लेकफ्रंट होटल में ठहरेंगे। थोड़ी देर में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह भोपाल पहुंच जाएंगे। कल होने वाली महत्वपूर्ण बैठक की अध्यक्षता करेंगे अमित शाह। एक महत्वपूर्ण दौरा अमित शाह का, जहां चार प्रदेशों के मुख्यमंत्री भी इस बैठक में शामिल होंगे। मध्य क्षेत्रीय परिषद की बैठक में शामिल होने के लिए एक तरफ पुष्कर सिंह धामी पहले ही पहुंच चुके हैं, उत्तराखंड के सीएम, और कल ये बैठक होना है सुबह 11 बजे से, जिसकी अध्यक्षता खुद केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह करेंगे।
चलिए हम रुक करेंगे इस खबर पर और अपडेट ले लेते हैं, क्योंकि देखिए अमित शाह के अलावा चार प्रदेशों के मुख्यमंत्री भी इस बैठक में शामिल होंगे। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश। हमारे साथ कुछ सहयोगी हमारे जुड़ गए हैं अपडेट्स पहुंचाने के लिए। भोपाल से हमारे साथ सूरज शर्मा जुड़ गए हैं, तो छत्तीसगढ़ से उमेश मौर्य और उत्तर प्रदेश से आलोक राय हमारे विशेष संवाददाता जुड़ गए हैं। सबसे पहले सूरज, आपसे ही अपडेट लेना चाहेंगे, कितना वक्त है, कितना कितना वक्त लगेगा जब अमित शाह केंद्रीय गृह मंत्री भोपाल एयरपोर्ट पहुंचेंगे और उसके बाद आगे का क्या कार्यक्रम रहेगा?
बिल्कुल दीपक, जानकारी अनुसार करीब 11 बजे विशेष वायुयान से केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह स्टेट हैंगर पहुंचेंगे, जहां पर अगवानी करने के लिए मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा, प्रभारी मंत्री भूपेंद्र सिंह, तमाम जो पदाधिकारी हैं वो उनकी अगवानी स्टेट हैंगर पर करेंगे। वहां से सीधा काफिला ताज लेक फ्रंट पहुंचेगा, जहां पर रात्रि विश्राम का कार्यक्रम अमित शाह का है। और कल दिन भर मैं यदि बात करें तो करीब पांच कार्यक्रम है जिसमें केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह शामिल होंगे। खासतौर से बात करें कि जिस तरीके से मध्य क्षेत्रीय परिषद की बैठक हो रही है, जिसमें चार राज्य आते हैं, खासतौर से मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और छत्तीसगढ़ की बात करें तो चारों राज्यों के मुख्यमंत्री इस बैठक में शामिल होंगे। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी भोपाल पहुंच चुके हैं। योगी आदित्यनाथ और भूपेश बघेल कल सुबह भोपाल पहुंचेंगे, जहां पर मिंटो हॉल में एक कार्यक्रम रखा गया है, एक महत्वपूर्ण बैठक रखी गई है, जिसमें किस तरीके से बेहतर क्या एक्स्ट्रा बजट की किसी राज्य को आवश्यकता है, एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा आदि कोई अतिरिक्त पुलिस बल या पुलिस टुकड़ी की आवश्यकता है। नक्सल प्रभावित क्षेत्र की बात करें, यदि खासतौर से मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ नक्सल प्रभावित हैं, तो ऐसे में किस तरीके से वहां पर मैन पावर, बेहतर पुलिसिंग, स्मार्ट पुलिसिंग को लेकर काम करना है, उसको लेकर समीक्षा की जाएगी, बैठक में चर्चा की जाएगी। इसके अलावा बात करें जो भौरी है, खासतौर से मध्य प्रदेश पुलिस अकेडमी है, वहां पर नेशनल फॉरेंसिक यूनिवर्सिटी का कैंपस शिलान्यास होना है। खासतौर से इसमें करीब 400 स्टूडेंट हैं जो फॉरेंसिक एक्सपर्ट की वहां पर ट्रेनिंग लेंगे, बाकायदा कोर्स होगा। और किस तरीके से अपराधों की विवेचना, यानी खासतौर से फिजिकल इन्वेस्टिगेशन के अलावा किस तरीके से फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेशन के आधार पर अपराधियों को सख्त से सख्त सजा और जल्द से जल्द सजा मिले, इसको लेकर फॉरेंसिक यूनिवर्सिटी की स्थापना वहां पर हो रही है, इस कैंपस का शुभारंभ किया जाएगा। इसके अलावा बात करें मध्य प्रदेश पुलिसिंग हाउसिंग और शासकीय जो आवास बनाए गए हैं उसका लोकार्पण कार्यक्रम रविंद्र भवन में है, जो कि करीब ढाई से तीन बजे होगा। इसमें मध्य प्रदेश में करीब खासतौर से भोपाल की बात करें तो हजार से ज्यादा जो आवासीय परिसर हैं वो पुलिसकर्मियों को सौंपे जाएंगे। 415 करोड़ की लागत से ये आवासीय परिसर बन रहे हैं।
जी।
इसके अलावा अन्य भी जो शिलान्यास कार्यक्रम है वो भी किए जाएंगे। इसके अलावा बात करें तो पंडित जो कुशाभाऊ ठाकरे जन शताब्दी वर्ष मध्य प्रदेश सरकार बना रही है, उसको लेकर एक प्रबुद्ध जनों का सम्मेलन है जिसको अमित शाह संबोधित करेंगे।
जी।
इसके साथ ही बात करें तो सबसे आखिरी का एक कार्यक्रम है पौने सात बजे का, पौने छह बजे का, जो ताज फ्रंट लेक फ्रंट में होगा, जिसमें खासतौर से सहकारिता और कृषि के क्षेत्र में किस तरीके से मध्य प्रदेश सरकार या देश की सरकार काम कर रही है, सहकारिता का नेटवर्क किस तरीके से बढ़ाना है ताकि आय के स्रोत बढ़ें, आम जनता को सहकारिता से जोड़ना है, उसको लेकर कार्यक्रम है।
जी
तो कुल मिलाकर बहुत महत्वपूर्ण दौरा केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का है और अब से कुछ देर बाद यानी कह सकते हैं दस बज चुके हैं और एक घंटे बाद चालीस से पैंतालीस मिनट बाद अमित शाह राजधानी भोपाल पहुंचेंगे। तमाम जिला प्रशासन ने तैयारियां कर रखी हैं। सुरक्षा व्यवस्था की बात करें तो चाक चौबंद सुरक्षा व्यवस्था है, खासतौर से जिस रूट से उनको आना जाना है उस रूट पर बड़े स्तर पर।
ठीक ठीक। चलिए, कुल मिलाकर काफी महत्वपूर्ण दौरा है अमित शाह का। आप बने रहे हमारे साथ सूरज। छत्तीसगढ़ का रुख कर लेते हैं, उमेश मौर्य भी हमारे साथ बने हुए हैं। उमेश, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की बात करें तो उनका क्या दौरा रहेगा, क्योंकि महत्वपूर्ण बैठक कल होना है भोपाल में।
देखिए, तेईसवीं मध्य परिषद क्षेत्रीय मध्य परिषद की बैठक होनी है। इसके लिए मध्य प्रदेश को चुना गया और मध्य प्रदेश में गृह मंत्री अमित शाह वहां पर पहुंचने वाले हैं। ऐसे में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को भी वहां पर आमंत्रित किया गया है और वो वहां पर जाएंगे। सुबह वो नौ बजे रायपुर से भोपाल के रवाना होंगे। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो महत्वपूर्ण मुद्दों को लेकर वो इस बार चर्चा करने वाले हैं। जैसे कि मैं आपको बता दूं कि मध्य क्षेत्रीय परिषद बैठक में जीएसटी क्षतिपूर्ति बढ़ाने बढ़ाने केंद्रीय करों में मिलने वाली जो इकतालीस प्रतिशत की हिस्सेदारी की गई है उसमें 11.9 प्रतिशत की जो अघोषित कटौती की गई है उसे वापस लेने की मांग कर सकते हैं। इसके साथ ही बिजली खनिज रियाल्टी की जो भुगतान और उसके साथ ही फॉरेस्ट क्लियरेंस को लंबित जो मामले हैं उनकी अनुमति वो मांगने मांगेंगे। इसके साथ ही मुख्यमंत्री भूपेश बघेल पुराने जो पेंशन योजना है सत्रह हजार करोड़ रुपए की वो वापस मांगेंगे। तो लिहाजा तमाम जो पुलिंदे हैं छत्तीसगढ़ को लेकर वो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल वहां पर गृह मंत्री अमित शाह के बीच रखेंगे। इसके साथ ही छत्तीसगढ़ को लेकर अन्य जो लंबित जो मांगे हैं, खास करके जीएसटी की बात करें या फॉरेस्ट क्लियरेंस की बात करें और जो कटौती अघोषित कटौती की है तो उन मुद्दों को लेकर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल अमित शाह के बीच अपनी चर्चा रखेंगे, अपनी बात रखेंगे। ऐसे में ये महत्वपूर्ण मुद्दा माना जा रहा है इस दौरे को छत्तीसगढ़ के लिहाज से, क्योंकि छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल है, लिहाजा वो चाहते हैं कि जिस तरीके से जीएसटी में जो कटौती अघोषित की गई है उसको लेकर, फॉरेस्ट क्लियरेंस को लेकर और साथ ही जो पेंशन योजना के तहत सत्रह हजार करोड़ रुपए की जो कटौती की गई है उसको लेकर वो अपनी बात रखेंगे।
जी
फिलहाल कल का दिन बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है छत्तीसगढ़ के लिए और इन मुद्दों को जब वो रखेंगे तो क्या कुछ फैसला गृह मंत्री के द्वारा किया जाता है, क्या निर्णय किया जाता है, ये देखने वाली बात होगी।
ठीक। चलिए, आप बने रहे उमेश हमारे साथ। छत्तीसगढ़ को लेकर काफी बातें हैं जो शायद मुख्यमंत्री भूपेश बघेल कर सकते हैं, तमाम चर्चा के बाद ही स्पष्ट होगा। उत्तर प्रदेश से हमारे साथ आलोक राय जी हमारे साथ बने हुए हैं। आलोक जी, यहाँ यूपी की हम बात करें तो काफी विषय हैं जिस पर योगी आदित्यनाथ चर्चा करेंगे और गृहमंत्री अमित शाह भी उनसे फीडबैक लेंगे अलग अलग विषयों पर। योगी आदित्यनाथ के दौरे को लेकर क्या अपडेट?
देखिए दीपक, जो मध्य क्षेत्रीय परिषद है, सबसे पहली बात तो यह है कि जो ये मंच है, एक बहुत बहुत महत्वपूर्ण मंच होता है। और दूसरी बात यह है कि जब भी क्षेत्रीय परिषदों की बैठक होती है तो उससे पहले एक अस्थायी परिषद की बैठक होती है दिल्ली में, जिसमें जो है प्राथमिकताएं तय की जाती हैं कि उस क्षेत्रीय परिषद में क्या आ, मुद्दे रहेंगे, उनकी प्राथमिकताएं तय करके एक कार्यसूची बनाई जाती है, वो संलग्न की जाती है। और फिर जो है बैठक में जो राज्य हैं उनके मुख्यमंत्री, उनके प्रमुख सचिव, उसके सचिव, इसके साथ साथ केंद्र के तमाम अधिकारी जो आते हैं, पूरी टीम आती है, उस पर चर्चा करती है। तो बात की जाए तो इस बैठक में जिसकी अमित शाह अध्यक्षता कर रहे हैं, कल जो मध्य क्षेत्रीय परिषद है जिसमें उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी शामिल होंगे, साथ ही साथ मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शामिल होंगे, इसके अलावा छत्तीसगढ़ और उत्तराखंड के सीएम शामिल होंगे। तो इसमें जो है लगभग 60 लोगों की पूरी टीम रहेगी, जिसमें उत्तर प्रदेश से मुख्यमंत्री के साथ तमाम अधिकारी भी जाएंगे। और जो सबसे बड़ा मुद्दा है वो हो है कि जो है एक सामाजिक विकास, आर्थिक विकास, साइबर अपराध, कानून व्यवस्था, इसके साथ साथ राज्यों के आपसी विवाद जो हो या आपसी साझा हित जो उनके हों, क्योंकि ये सब सीमावर्ती राज्य हैं। चाहे उत्तर प्रदेश से बात करें तो मध्य प्रदेश की सीमा लगती है, उत्तराखंड की लगती है, छत्तीसगढ़ की लगती है, तो इन चारों राज्यों का जो आ, साझा हित है या फिर कहीं ना कहीं कोई भी विवाद हो किसी भी तरह का, वो आपस में कनेक्टेड होगा, आपस में जुड़ता है। तो ये एक बेहतर मंच होता है जिसमें जो है इन मुद्दों पर चर्चा होती है और फिर केंद्र से उसका समाधान निकालने की कोशिश की जाती है। और एक महत्वपूर्ण बात यह भी है कि जब से अगर हम बात करें 2014 से, जब से नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री के रूप में ने पद संभाला है, भारत के प्रधानमंत्री के रूप में कार्य कर रहे हैं, तो से क्षेत्रीय परिषदों की जो बैठकें हैं वो तीन गुना बढ़ चुकी हैं, लगातार जो है उसमें वृद्धि होती जा रही है। तो कुल मिलाकर इस मंच का उपयोग जो है राज्य अपने हितों को साधने के लिए करते हैं, उनके जो विवाद हों, उनकी जो समस्याएं हों, केंद्र से उनको जिस तरह की मदद की दरकार हो उसके लिए करते हैं। अगर बात करें मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ की तो नक्सलवाद पर बात हो सकती है, इसके अलावा उत्तराखंड की बात करें तो वो चूंकि पहाड़ी क्षेत्र है, तमाम उसकी समस्याएं उस पर बात होगी।
जी।
अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो केन बेतवा लिंक परियोजना, केन बेतवा लिंक परियोजना एक महत्वपूर्ण विषय है जिस पर योगी आदित्यनाथ बात करेंगे, चर्चा करेंगे अमित शाह से और बाकी जो राज्य हैं, क्योंकि बुंदेलखंड जो एरिया है, जो क्षेत्र है उत्तर प्रदेश का, जिसमें सात जिले आते हैं लगभग, उसको पानी मिलना है, यानी उन उस, उन जिलों को जो पानी की सप्लाई होनी है, वाटर सप्लाई होनी है, वहां पे जो पानी, क्योंकि पानी की समस्या वहां बहुत रहती है, हालांकि सरकार काम कर रही है लेकिन फिर भी चूंकि दुरूह क्षेत्र है, पहाड़ी क्षेत्र है, ग्राउंड वाटर बहुत नीचे होता है, पहाड़ है, तो उस केन बेतवा लिंक परियोजना से जो पानी उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड के जिलों को मिलना, उसको लेकर उस विषय पर योगी आदित्यनाथ बात करेंगे।
हम्म। जी।
ये एक महत्वपूर्ण विषय है और इसीलिए इसको जो है इस एजेंडे में शामिल किया गया। इस बैठक में योगी आदित्यनाथ इस मुद्दे को उठाएंगे, इस पर बात करेंगे, ताकि जो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं या अन्य बाकी प्रदेशों के जो भी मुख्यमंत्री से शामिल हो, हो रहे हैं उनसे बात होगी। साथ ही साथ अमित शाह चूंकि गृह मंत्री जो है अध्यक्षता कर रहे हैं, उनसे बात होगी। इसके बाद केंद्र के मदद से उस मुद्दे का समाधान निकाला जाएगा, क्योंकि अगर बात करें उत्तर प्रदेश के लिए, बुंदेलखंड खंड के लिए, तो एक महत्वपूर्ण विषय है और लगातार इस मुद्दे पर आपसी सहमति से काम करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन अभी भी बहुत सारी चीजें हैं जो पूरी नहीं हो पाई हैं, तो इसीलिए ये एक सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा है जिसको लेकर योगी आदित्यनाथ कल इस बैठक में शामिल होंगे और इस विषय पर बात करेंगे।
जी।
जी दीपक।
चलिए, बहुत शुक्रिया आपका आलोक जी इस बातचीत के लिए, और सूरज आपका भी बहुत शुक्रिया हमारे साथ भोपाल से जुड़ने के लिए, उमेश आपका भी शुक्रिया। तो हमने अलग अलग उत्तर, जो उत्तर प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है और उत्तराखंड है, ये वो राज्य हैं जहां के मुख्यमंत्री शामिल होने के लिए और इस बैठक में चर्चा करने के लिए केंद्रीय गृह मंत्री को फीडबैक भी देंगे, बातचीत करेंगे, संवाद करेंगे। इस लिहाज से काफी महत्वपूर्ण बैठक होना है।